जय हिंद। ITI INSTRUCTOR की बिहार में एक स्पेशल वैकेंसी आई हुई है और जो ITI पास स्टूडेंट हैं बहुत दिन से इस वैकेंसी का वेट कर रहे थे, लेकिन इसमें टेक्निकल पहलू भी है। टेक्निकल पहलू ये है, इसके योग्यता में आपको एक्सपीरियंस भी कई जगह चाहिए और कई जगह एक स्पेशल डिग्री भी चाहिए। तो इन सब के बारे में डिटेल जानकारी आशीष सर देंगे, इंजीनियर आशीष सर। लेकिन इसके बारे में हम यही कहना चाहते हैं कि जैसे 2400 समथिंग पोस्ट है और 2400 समथिंग पोस्ट में से 900 समथिंग पोस्ट की वैकेंसी अभी आई हुई है, जो कि सिर्फ और सिर्फ ITI वाले स्टूडेंट के लिए है, और बाकी जो बचता बचा हुआ पोस्ट है वो डिप्लोमा या बीटेक वाले स्टूडेंट के लिए होगा, जो कि आगे कुछ दिनों में उसकी भी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसका क्या क्राइटेरिया है, क्योंकि आपको मालूम है कि ITI कॉलेज में पढ़ाने के लिए जो टीचर होते हैं उसको ITI INSTRUCTOR बोलते हैं, और अपने आप में ये एक प्रतिष्ठित पोस्ट है और ITI पास सारे स्टूडेंट इस पोस्ट की कामना करते हैं कि अगर हमारा इस पोस्ट पे हो जाए तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। तो हम चाहते हैं कि इस पोस्ट के बारे में पूरी डिटेल जानकारी आशीष सर, चूंकि इसका पूरा डिटेल अभी स्टडी किए हुए हैं, तो आपको देंगे। इसके एक्सपीरियंस किस तरीके का एक्सपीरियंस होता है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, और अन्य भी परीक्षा पैटर्न के बारे में या जितनी भी जानकारी इससे रिलेटेड हो सकती है टोटल जानकारी आपको देंगे, क्योंकि इसके लिए CITS भी जरूरी है और कैसे वो करते हैं जो नहीं बच्चे किए हैं उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, थोड़ा सा उस पर भी फोकस कर देंगे, और जो बच्चे कर चुके हैं उनको कैसे इस वैकेंसी में फ़ायदा मिल सकता है पूरे तरीके से डिटेल जानकारी देंगे। इसलिए जो भी ITI पास स्टूडेंट होंगे इसको लास्ट तक इस वीडियो को देखने का प्रयास करेंगे। और ये बिहार की वैकेंसी है और इसी तरीके से हर स्टेट की हर स्टेट में इसकी वैकेंसी, इस तरह की वैकेंसी आते रहती है। जो तो बिहार छोड़ के दूसरे स्टेट के भी जो बच्चे होंगे निश्चित रूप से उनको भी देखना चाहिए और इससे सीख जरूर लेना है कि आगे चल करके जिनसे उनको बेनिफिट मिल पाए। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। निश्चित रूप से साथियों, ये 12 साल के बाद ये वैकेंसी आपके बीच पहुंची है और इस वैकेंसी का इंतजार लंबे लंबे समय से रहा है साथियों, ठीक है। और यह जो वैकेंसी है विशेष रूप से अब की बार ये ITI के छात्रों के लिए है, क्योंकि टोटल जो सीटें होती हैं ITI INSTRUCTOR के लिए वो सीटें आपकी 50% ITI के बच्चों के लिए रिजर्व होती हैं और 50% होती हैं डिप्लोमा और डिग्री के छात्रों के लिए। समान रूप से ITI INSTRUCTOR का काम, व्यवसाय अनुदेशक का काम, ट्रेड INSTRUCTOR का काम सिर्फ और सिर्फ क्या है साथियों, तो हमारे ITI कॉलेज के अंदर जो छात्र हैं उनको पढ़ाई के दौरान उनको पढ़ाना।
उसकी टीचिंग को अरेंज करना। तो देखिए मैं जरा बता दूं, व्यवसाय अनुदेशक के पद पर हालांकि बहुत बार ये संकटों के दौर से गुजरा है, कई सारी समस्याएं इसको झेलनी पड़ी हैं, लेकिन चलिए इस बार ये क्लियरली मेंशन हो गई कि VACANCY आ गई और ये VACANCY आई है बिहार तकनीकी सेवा आयोग के तहत और बीटीएससी के माध्यम से साथियों ये VACANCY आई है। बीटीएससी के वेबसाइट पे पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, फॉर्म भी आप वहीं से अप्लाई करेंगे। स्पष्ट कहा गया है, श्रम संसाधन विभाग के बिहार पटना के अंतर्गत नियोजन एवं प्रशिक्षण हमारी जो संस्थान है उसके अधीनस्थ औद्योगिक शिक्षण संस्थान में व्यवसाय अनुदेशक, व्यवसाय अनुदेशक मतलब ट्रेड INSTRUCTOR, उसके लिए रिक्त पद पर ITI योग्यताधारी छात्र, यहां पर अभी बीटेक डिप्लोमा नहीं, उनके लिए बाद में निकाला जाएगा। तो ITI वाले छात्रों की जो रिक्रूटमेंट है वो आ चुकी है और उसका फॉर्म कब से भराया जाना है, 23 मई से, 23 मई से फॉर्म भराया जाना है और ये 22 जून तक भरा जाएगा। यानी आप समझ लीजिए 23 मई से फॉर्म आरंभ होगा और 22 जून तक आप फॉर्म भर सकते हैं 2023 में। साथियों 2010 के बाद कई बार VACANCY आने के बाद अब की बार परमानेंट पोस्ट है, कहीं कोई इसमें लाग लपेट नहीं है, अस्थाई नियुक्ति है साथियों। और 18/5 आज ही के दिन कंप्लीट डिटेल इसकी आ चुकी है, कहां कितनी पद, कैसे परीक्षा होगी, क्या उम्र होगा, क्या योग्यता होगी, सब आ गई है और सब इसी वीडियो में आपको बताएंगे। आपके हर तरह के डाउट आज हम आपको क्लियर कर देंगे साथियों। ध्यान दीजिए, सबसे पहले तो देखिए कि किस किस डिपार्टमेंट में किस किस ट्रेड में कितने पद हैं। साथियों मशीनिस्ट में 3 पद हैं, टोटल 30 ट्रेड है। आपका रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग में 11 है, ठीक है। उसके बाद जरा गौर कीजिए साथियों, हमारी जो है निश्चित रूप से आपका ड्राफ्ट्समैन में आपका 4 है। फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा देखिए फीटर में 105 है, टर्नर में साथियों 8 है, ट्रैक्टर मैकेनिक में 2 है। उसके बाद मोटर मैकेनिक और व्हीकल मैकेनिक में हमारा कितना है साथियों, उसमें आपका 6 है। मैकेनिक ऑटो बॉडी पेंटिंग में 5 है, मैकेनिक ऑटो बॉडी रिपेयर में 2 है, मैकेनिक डीजल में 86 है, वेल्डर में साथियों 76 है, प्लम्बर में आपकी 32 है, फाउंड्री मैन में 3 है। फिर आपका इलेक्ट्रीशियन टेक्नीशियन मेकाट्रॉनिक्स में इसमें 2 पद हैं। आपको activate additive manufacturing technician 3D printing में 4 हैं। और सबसे हाईलाइटेड साथियों इलेक्ट्रीशियन में देख लीजिए एक सौ तिरपन पद हैं। कितने पद हैं? एक सौ तिरपन, वन फिफ्टी थ्री। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में साथियों 130 पद है। वायरमैन में आपका 11 पद है। वायरमैन इलेक्ट्रीशियन ये सब आपका कॉमन चलेगा, सिमिलर सिलेबस सबका रहता है। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन पावर डिस्ट्रीब्यूशन ये भी कॉमन चलेगा, इसका भी 5 रहता है साथियों, ठीक है, 5 पोस्ट है। फिर हमारी देखिए सोल्डर सोल्डिंग इलेक्ट्रिकल में 2 पद हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं।
आपका मैकेनिक कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लियंसेस में तेईस है, इंटरनेट आईओटी में पाँच है, इंटरनेट थिंग्स में चार है, internet things with health care में आपका नाइन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में एक पद है, ड्राफ्टमैन सिविल का ग्यारह पद है। उसके बाद अगर हम बात करें साथियों तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन में 119 है, सर्वेयर में टू पोस्ट है, इंजीनियरिंग ड्राइंग में पचासी है और computer embedded and embroidery and designing में आपका वन है। और साथ ही साथ यहाँ लिख दिया है व्यवसाय अनुदेशक के विभिन्न पदों पर डिप्लोमा और डिग्री के योग्यताधारी छात्रों के लिए अलग से विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। क्या किया जाएगा? अलग से विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। यानी डिप्लोमा और बीटेक के छात्र जो ITI INSTRUCTOR बनना चाहते हैं उनको थोड़ा भी धैर्य रखना है, इंतजार करना है, थोड़े दिनों के अंदर ही उनकी भी वैकेंसी की पूरी चर्चाएं हो जाएंगी। 2404 पद पे नियुक्ति होनी थी, लगभग 1000 के आसपास अभी आई हैं। बचे हुए 1200 पदों पर same seat as it is इसी तरह की संरचना से डिप्लोमा बीटेक के छात्रों के लिए भी पोस्ट आएंगी। तैयारी का समय आ चुका है। आइए आज के दिन जो कंप्लीट नोटिफिकेशन आई है हम उस पे चर्चा करते हैं। बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि सर ये कहां से इंफॉर्मेशन आपको मिला या आपने प्राप्त किया। ये इंफॉर्मेशन हमने प्राप्त किया है साथियों कहां से, B T S C B I H dot nic dot in से, यानी बिहार तकनीकी सेवा आयोग और श्रम संसाधन विभाग के वेबसाइट से, और वहीं से ये वैकेंसी क्लेरिफाई होकर आई। बाकी मैंने पेपर में जो एडवर्टाइजमेंट आई उसको भी मैंने दिखा दिया। बच्चे कहते हैं सर वैकेंसी आती नहीं, आप लोग कोर्स के लिए आ जाते हो, ऐसा नहीं है। ये कंप्लीट जानकारी है जिसमें पूरी सही जानकारी आपको हम देने वाले हैं। दोस्तों ध्यान रखिए, सबसे पहला तो आपने देख लिया फॉर्म भरना स्टार्ट होगा कब से, 23 आपकी तो साथियों 23 मई से स्टार्ट होगा और लास्ट कब होगा, जून 22, यानी जो, जो 22 जून तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और 23 मई से फॉर्म आपका क्या हो गया है साथियों, स्टार्ट हो गया है। 23 से आपका क्या हो गया, फॉर्म स्टार्ट हो गया है। पहली बात जो इंपॉर्टेंट है, कहां से भरेंगे, तो B T S C dot B I H dot nic in के वेबसाइट से भरेंगे। उसके बाद आइए, सबसे पहली बात मैं आज स्पेशल चर्चा कर रहा हूं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले छात्रों के लिए। इलेक्ट्रीशियन वाले छात्रों, बाकी तो मैंने कह दिया सभी के लिए वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन के लिए टोटल एक सौ तिरपन पद है। उस एक सौ तिरपन पद में सबसे पहले जान लेते हैं सैलरी कितना है। सैलरी बहुत हैंडसम है, लेवल सिक्स का पेमेंट है, तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ, बयालीस सौ का ग्रेड पे है साथियों। अब आते हैं योग्यता के बारे में, योग्यता कितनी होनी चाहिए। तो ये जो स्पेशल वैकेंसी है वो ITI के छात्रों के लिए है, इसीलिए।
यहां पर मूलभूत रूप से आपकी योग्यता इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से ITI होनी चाहिए या फिर वायरमैन ट्रेड से ITI होनी चाहिए, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक ट्रेड से ITI होनी चाहिए। आप जिस भी ITI ट्रेड से हैं वहां से कंप्लीट ITI एनसीवीटी से मान्यता प्राप्त संस्थान से आपका एनी how होना चाहिए। एससीवीटी से भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। एनसीवीटी वाले बच्चे, एससीवीटी वाले बच्चे, जिसको भी व्यवसाय अनुदेशक का ITI का जो है आपको सर्टिफिकेट है तो बेहिचक आप फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी बात जो सबसे मायने रखती है वो है अनुभव। साथियों, आपको तीन वर्ष का ITI के छात्रों को कितने वर्ष का? तीन वर्ष का अनुभव बिल्कुल आवश्यक किया गया है, मैंडेटरी है। बिना अनुभव के आप इस फॉर्म को ना भरें। यानी तीन साल का अनुभव या तो किसी ITI कॉलेज में आपको पढ़ाने का होना चाहिए, वो प्राइवेट भी कॉलेज हो कोई दिक्कत नहीं है, बेहिचक आप भर सकते हैं फॉर्म को। लेकिन आपका क्या होता है, एनसीवीटी के पोर्टल पर, एससीवीटी के पोर्टल पर आपकी जो आईडी है वो आईडी जनरेट होनी चाहिए, तभी जाकर के उस प्रमाण पत्र की वैधता मानी जाएगी, ठीक है। या नहीं तो आप किसी मान्यता प्राप्त ऑर्गेनाइजेशन से, मान्यता प्राप्त कंपनी से, इंडस्ट्री से, जो कारखाना अधिनियम से रजिस्टर्ड है, वहां से भी आपके पास तीन वर्ष कार्य करने का अनुभव है तो निश्चित रूप से आप वो सर्टिफिकेट का इस्तेमाल करके अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वेरिफिकेशन के टाइम पर वह कंपनी इस बात को स्वीकार करनी चाहिए कि आप सही में वहां के एम्प्लॉय थे, वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसको लेकर के आश्वस्त हो जाएं, तब आप स्टेप आगे बढ़ाएं। दूसरे नंबर पर साथियों, जो सबसे बड़ी चर्चा होती है सीआईटीएस के बारे में, यहां स्पष्ट लिखा है प्रशिक्षण एवं शिक्षण देने के लिए अधिमानी अर्हता, यानी ये क्या है, मैंडेटरी नहीं है, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन। यानी डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दैट मींस कि अगर ये है तो आपको अभी एडवांटेज मिलेगा, अगर नहीं है तो चयन होने के बाद आपको इसको करना है। तो सीआईटीएस जो है वो एनएसटीआई से होता है, उसके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे, उसके फायदे भी बताएंगे। ये जैसे बीएड की ट्रेनिंग आप लेते हो टीचर बनने के लिए, अब फिर अभी आप सीटेट और बाकी एग्जाम देते हो, अब तो सुपर टेट आ गया, ठीक उसी हिसाब से ITI INSTRUCTOR बनने के लिए प्रशिक्षण का जो प्रमाण पत्र है उसी तरह से आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ती है क्राफ्टमैन ट्रेनिंग स्कीम के तहत, ठीक है। और ये एनएसटीआई से होता है या आईयूसीटी से भी होता है, ठीक है, आईओटी से भी होता है। तो आपको क्या करना है, जिन भी छात्रों के पास सीआईटीएस का सर्टिफिकेट वन ईयर का है उनको ग्रेटर एडवांटेज मिलेगा। लेकिन जिनके पास सीआईटीएस का सर्टिफिकेट नहीं है लेकिन उन्होंने उनके पास तीन साल का अनुभव है ITI करने के बाद, वो छात्र बिल्कुल फॉर्म को भर सकते हैं और उनका भी सिलेक्शन होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। हाँ, मेरिट लिस्ट किस हिसाब से तैयार होंगी उस पर चर्चा करेंगे, कट ऑफ कितना जाता है, अगर आप कट ऑफ को पार कर जाते हैं तो बेहिचक आपको नौकरी मिलेगी। अब यहां देखिए अंडरलाइन क्या किया गया है, मैं उसको पढ़ रहा हूं। वैसे आवेदक जो विभिन्न व्यवसायों के लिए अधिमान अर्हता नहीं रखते हैं वो भी नियुक्ति हेतु आवेदन कर सकते हैं। यानी अधिमान्य मतलब सीआईटीएस जिसके पास नहीं है वो भी फॉर्म डेफिनेटली भर सकते हैं।
अब क्या कहा जा रहा है, यदि उनका चयन हो जाता है तो ज्वाइनिंग करने की तिथि से जब आपका कार्यभार ग्रहण होगा उस तिथि से तीन वर्ष के अंदर आपको सीआईटीएस का सर्टिफिकेट ले लेना है। किसी कारणवश अगर सीआईटीएस का सर्टिफिकेट या कोर्स आपने नहीं किया तो एक साल और आपको मौका दिया जाएगा इस कोर्स को करने के लिए। उस दौरान आपको वेतन मिलता रहेगा, टीए डीए बाकी अलाउंसेस नहीं मिलेगी। ठीक, यदि चार साल में भी आप नहीं कर पाते हैं तब जाकर के आपको क्या किया जाएगा, वैसी स्थिति में आपकी वेतन वृद्धि रोक दी जाएगी। जो पहला इंक्रीमेंट आपका होगा ज्वाइनिंग के बाद, वो इंक्रीमेंट आपकी रुक जाएगी, सो कॉज होगा, और तब भी आप एक्टिव नहीं हुए तो सरकार आपको नौकरी सेवा समाप्ति पर विचार कर सकती है। ये इस लाइन में इतनी सारी चीजों में मेंशन किया गया है, इसलिए स्पष्ट हो गए कि ITI plus three year work experience वाले बच्चे फॉर्म को बेहिचक भर सकते हैं। सीआईटीएस मैंडेटरी नहीं है, वो वांछित योग्यता है। जिसके पास सीआईटीएस होगा उसको फायदा अभी मिलेगा। कितना फायदा मिलेगा बात करते हैं साथियों। पहले पोस्ट को देखते हैं। एक सौ तिरपन जो इलेक्ट्रीशियन का पद है उसमें से अनारक्षित के लिए तिरसठ पद है, आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए 16 पद है, आपकी अनुसूचित जाति के लिए 27 है, जनजाति के लिए 2 है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग ईबीसी के लिए 25 है, बीसी वन के लिए साथियों 15 है और पिछड़े वर्ग की महिला के लिए 5 है। टोटल है आपका 153 और इसमें 35% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है महिला छात्राओं के लिए, कैंडिडेट्स के लिए, गर्ल्स कैंडिडेट के लिए। और टोटल गर्ल्स के लिए कितनी सीटें रिजर्व हैं? 49, यानी एक सौ तिरपन में 49 पद जो है वो लेडीज कैंडिडेट के लिए, छात्राओं के लिए यहां पर रिजर्व हैं। उसके बाद साथियों कुछ पद स्वतंत्रता सेनानियों के लिए भी हैं और कुछ पद जो हैं आपको निश्चित रूप से साथियों विकलांग कोटे में भी मेंशन किया गया है। एक, दो, दो और एक। यह है दृष्टि दिव्यांग के लिए, बधिर दिव्यांग के लिए, चलन दिव्यांग के लिए, मनोविकार के लिए, सबके लिए अलग अलग है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात आते हैं एज पर। आप लोग गौर करके वीडियो को देखिएगा, एक एक चीज को समझिएगा, फिर आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। और बाकी कोई डाउट आपको रहेगा तो कमेंट में आप बताइएगा और कमेंट के माध्यम से हम दोबारा फिर दूसरा वीडियो बनाएंगे जिसमें पूरी विस्तार से बताएंगे कि क्या सिलेबस है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये सब हम चर्चा करेंगे। दोस्तों यहां देखिए, आपको कह रहा है एक आठ दो हजार बाईस के आधार पर, यानी 1 अगस्त 2022 को आपका न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? 21 वर्ष, यानी 21 वर्ष से जिसकी आयु अधिक है या 21 वर्ष जिसकी है वो फॉर्म भर सकते हैं। साथियों अनरिजर्व कैटेगरी के लिए उम्र सीमा है 37 वर्ष। अनरिजर्व के लिए कितना है साथियों? 37 ईयर आपका एज निर्धारित किया गया है। कितना किया गया है? 37।
यूआर के लिए 37। साथियों यूआर की जो महिला हैं उसके लिए, यूआर की गर्ल्स कैंडिडेट के लिए 40 वर्ष निर्धारित की गई है, ठीक है। ओबीसी के पुरुष और महिला सभी के लिए साथियों, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, इन सभी के पुरुष महिला के लिए आपकी उम्र 40 वर्ष निर्धारित की गई है, ठीक है। और जो अनुसूचित जाति जनजाति हैं, एससी एसटी के पुरुष या महिला हैं, ठीक है, एससी एसटी के पुरुष महिला, इसके लिए जो उम्र निर्धारित की गई है वो कितनी है? 42 वर्ष। ध्यान दीजिएगा कितनी उम्र है साथियों, एससी और एसटी के पुरुष महिला के लिए 42 वर्ष निर्धारित की गई है, ये ध्यान रखिएगा। ये सारी बातें तो चलिए आप समझ गए। उम्र भी ठीक ठाक है, अनरिजर्व में सैंतीस, अनरिजर्व महिला के लिए 40, ओबीसी महिला के लिए पुरुष के लिए भी 40, एससी एसटी महिला पुरुष के लिए 42 वर्ष। अब देखिए ये सारी योग्यता अगर आपके पास है, यानी ITI है, उसके बाद आपको पास तीन साल का अनुभव है, फॉर्म भर देंगे। सीआईटीएस है तब भी आप फॉर्म भरेंगे, ठीक है। बाकी जो संविदा पर लोग काम कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ बहुत बड़ा पैकेज दिया गया है ताकि वो संविदा वाले परमानेंट हो जाएं, इसका पूरा ख्याल रखा गया है। देखिए सिलेक्शन पर हम जरा बात कर लें। हमारी जो सिलेक्शन है साथियों वो होगी लिखित परीक्षा के आधार पर। और लिखित परीक्षा में कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे? हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और टाइम कितना होगा? दो घंटा। दो घंटा यानी 120 मिनट और 100 क्वेश्चन। साथ ही साथ देखिए स्पष्ट कहा है ये सारे प्रश्न कैसे होंगे दोस्तों? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। कैसा होगा? ऑब्जेक्टिव होगा, एमसीक्यू होगा। साथियों इसमें निगेटिव मार्किंग होगी कितनी? वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग होगी। 0.25 आपकी क्या है? निगेटिव मार्किंग है, जो कि अपने आप में एक बड़ा टारगेट आपको मिल गया कि भाई आपको निगेटिव नहीं करना है, सही तरीके से आंसर देने का आपको साथियों प्रयास करना है, इसमें कोई शक नहीं है। अब देखिए परीक्षा में कितने प्रश्न होंगे? 100 क्वेश्चन होंगे। कितना समय होगा? दो घंटा होगा। निगेटिव मार्किंग है, कितना निगेटिव है? वन फोर्थ निगेटिव है। अब जरा देख लीजिए 20 प्रश्न कहां से हैं? समान अध्ययन विषय से होंगे, जनरल स्टडीज से होगा, ठीक है कि नहीं। आप यहां पर टेंशन में मत आइएगा कि मैथ होगा, रीजनिंग होगा, ये सब की चिंता मत करिए। जनरल स्टडीज होगा जिसमें आपका स्वाभाविक रूप से हमारा करंट अफेयर्स है, बिहार का सामान्य ज्ञान है, या फिर जनरल साइंस का थोड़ा सा पोर्शन है, उन्हीं सारी चीजों से आपको क्वेश्चन बेसिकली पूछा जाएगा। तो 80 क्वेश्चन है ट्रेड से, और यही ट्रेड आपका सबसे बड़ा जान है। याद रखिए इलेक्ट्रीशियन वालों, आपको क्या कह रहा है, स्पष्ट लिखा है, समान अध्ययन एवं समसामयिक के मुद्दों से प्रश्न होंगे, यानी ना मैथ पूछेगा ना रीजनिंग पूछेगा, आपको समान अध्ययन, जनरल स्टडीज, आपका जो बिहार का समान अध्ययन हो गया, करंट अफेयर्स हो गया, वर्तमान स्टेटस हो गया, आपकी पॉलिटिकल एनालिस्ट हो, एनालॉजी हो गई, यहाँ सबसे प्रश्न होंगे। और पूरी एग्जाम जो होगी वो सीबीटी होगी साथियों, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी। क्या होगी? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, स्पष्ट कहा गया है। अब जरा सा हम बात करते हैं, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, ये बातें तो अच्छी हैं। इसके बाद जो अगली कड़ी है जरा वो गौर से समझिए। अगली कड़ी क्या कह रही है, आपको न्यूनतम कितना अंक लाना है, चाहे आप संविदा पर हैं या फिर आप सीआईटीएस हैं या फिर आप विदाउट सीआईटीएस हैं, सारे कैंडिडेट को कम से कम 40% जो है ये अंक लाना आवश्यक है। कम से कम कितना लाना आवश्यक है? 40%। ये 40% किसके लिए है साथियों? अनरिजर्व कैटेगरी के छात्रों के लिए, यानी 100 में से 40 नंबर आपको लाना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद आइए ओबीसी के कैंडिडेट के लिए। ओबीसी के लिए ऐसा है साथियों छत्तीस दशमलव पांच परसेंट यानी छत्तीस दशमलव पांच नंबर लाना अनिवार्य है। एससी एसटी के छात्रों के लिए, ठीक है, हमारे पास क्या है 32, यानी ईबीसी के कैंडिडेट को साथियों 34% मार्क्स लाना अनिवार्य है। एससी एसटी के कैंडिडेट को आपको 32% अनिवार्य है। ये न्यूनतम स्कोर के बारे में कहा गया कि भाई इतना आपको करना है, लेकिन आप अगर इसको टारगेट लेके चलेंगे तो आपका गारंटी सिलेक्शन नहीं हो सकता है, क्योंकि कट ऑफ इसमें बहुत ज्यादा जाएगा छात्रों, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। अब जरा सा देखिए क्यों कट ऑफ मैं ज्यादा कह रहा हूं, उसका कारण है कि कंपटीशन बढ़ेगा, लंबे समय से वैकेंसी आई नहीं है, लोगों को बड़ा इंतजार था, आज जीजान से लोग लगे हुए हैं, आज जो थोड़े बहुत पिछड़े हैं वो अब लग जाएंगे। तो कहने का मतलब है सिलेक्शन का क्राइटेरिया देखिए क्या, मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा। 50 अंक आपको रिटेन एग्जाम से, यानी रिटेन एग्जाम में अगर आप मान लीजिए 80% मार्क्स लाते हैं तो आपको 40 नंबर यहां से मिला। रिटर्न एग्जाम में आप क्या किए, 80% स्कोर किए तो 40 नंबर रिटर्न से आया। 20% आपके ITI के मार्क्स से, अगर ITI में आपका जो है सपोज कर लीजिए ITI में आपका 80% डिग्री रहा है, ITI का मार्क, मार्क रहा है कितना 80%, तो इसका 20% यानी 16 नंबर। अगर हम ITI की डिग्री का करें 20% तो कितना हो गया 16 नंबर। तो टोटल कितना हो जाएगा, जो विद्यार्थी ITI किया है और 3 साल का अनुभव है और साथ ही साथ उसको कोई ना सीआईटीएस है ना ही वो संविदा पर है, तो वैसे छात्रों को मिल गया टोटल 56 मार्क्स, ठीक है कि नहीं, कितना मिल गया 56 मार्क्स। अब इस 56 में देखेंगे कि वो किस लेवल पर जाता है, मेरिट लिस्ट में आता है तो ठीक है, अगर वो आ गया तो उसका सिलेक्शन होगा और उसके बाद उसको 4 साल के दौरान मैक्सिमम सीआईटीएस करना पड़ेगा, वो सेलेक्ट हो जाएगा। लेकिन जो बच्चे सीआईटीएस हैं उसको 30 अंक का वेटेज मिलेगा, यानी अगर सीआईटीएस में आपने 70% स्कोर किया हुआ है, सीआईटीएस की डिग्री 70 परसेंट की है, तो 70 का 30 यानी 21 नंबर जो है आपको यहां से मिलेगा। तो वैसे छात्र जिनका ITI भी मान लीजिए 80 परसेंट है, आई स्कोर भी 80 कर लिया और सीआईटीएस में भी उसका 70 परसेंट है, तो उसको छप्पन प्लस 21 यानी आपका सेवन सेवन यानी 77 नंबर हो जाएगा। यानी विदाउट सीआईटीएस वाले छप्पन पे लटक गए और जो सीआईटीएस वाले हैं वो 77 पे पहुंच गए, यानी सफल होने की संभावना सीआईटीएस वालों की ज्यादा हो गई। अगर सीआईटीएस वाले को मान लीजिए यहां पर मार्क कम आता है तो वहां उसका सेटलमेंट होगा, मिनिमाइज होगा, तो ये चीजें हैं। तो इसीलिए रिटेन एग्जाम बड़ा रोल यहां पर प्ले करेगा, इसलिए रिटेन को बड़ी गंभीरता से आपको लेना है, उसको हल्के में लीजिएगा तो जरूर दिक्कत हो सकती है। अब ये तक तो बात रहेगी सीआईटीएस की, लेकिन लास्ट में देखिए श्रम संसाधन विभाग के अंतर्गत बहुत सारे अनुदेशक के रूप में संविदा पर हमारे साथी काम कर रहे हैं। तो जो भी साथी संविदा पर काम करें, गेस्ट को कोई एडवांटेज नहीं दिया जा रहा है, जो लोग कॉन्ट्रैक्ट पर हैं उसको एडवांटेज मिल रहा है। तो कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वालों को प्रत्येक वर्ष कितना नंबर, पांच मार्क्स का प्रति वर्ष के आधार पर। अगर उनका साढ़े तीन साल हुआ होगा तो उसको साढ़े तीन को क्या मान लीजिएगा, चार मान लिया जाएगा, यानी उसको चार गुना पांच यानी बीस नंबर। तो अधिकतम पच्चीस अंक किसको दिया जा रहा है साथियों, अधिकतम पच्चीस अंक दिया जा रहा है संविदा पर काम करने वाले वर्तमान के ITI INSTRUCTOR को, जो अभी गवर्नमेंट कॉलेजों में काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इसीलिए हंड्रेड का मेरिट लिस्ट तो यहां से बना विदाउट संविदा, और संविदा वाले को 25 अलग से जोड़ा गया जिससे उसको एक एडिशनल एडवांटेज मिले और जिस एडवांटेज के बदौलत उनका सिलेक्शन हो जाए। यानी कि आपको संविदा वाले साथियों को भी निश्चित रूप से क्या करना पड़ेगा साथियों, तो उनको भी गारंटी के साथ आपको 50 अंक के लिए एग्जाम में बैठना ही पड़ेगा। यानी 40% तो स्कोर जो है उनको भी करना मैंडेटरी होगा। यानी संविदा वाले साथी भी परीक्षा में बैठेंगे, सीआईटीएस वाले भी परीक्षा में बैठेंगे और ITI प्लस तीन ईयर एक्सपीरियंस भी परीक्षा में बैठेंगे। जिनके पास सीआईटीएस है उनको भी तीन साल का अनुभव जरूरी है। तो यानी ये पूरी की पूरी रूपरेखा यहां से तैयार हो गई और तब जाकर के बनेगा मेरिट लिस्ट। और संविदा वाले का गारंटी है कि अगर उसने इस आधार पर रणनीति तय की तो उनको सीआईटीएस अगर संविदा वालों को नहीं होगा तो सीआईटीएस अगर उनके पास नहीं है तो सीआईटीएस का मार्क्स नहीं जुड़ेगा, बाकी उनको कहां का जुड़ेगा, अनुभव का जुड़ेगा। तो उस हिसाब से कटअप में वेरिएशन की संभावना बनती है, तो इसलिए चांसेस है। अगर ऐसा सोचते हैं कि हम सिर्फ ITI हैं, हमारे पास सीआईटीएस नहीं है, संविदा नहीं है, तो क्या मेरा चांसेस नहीं है, ये सोचना गलत है। आपका भी चांस बनता है, क्योंकि पूरा खेल कहां पर है, फिफ्टी परसेंट तो रोल प्ले कर रहा है आपका रिटन एग्जाम। तो ये क्लियर हो गया। मैथ रीजनिंग को छोड़िए, जनरल स्टडीज पर ध्यान दे दीजिए और आप ट्रेड 80 नंबर पर पूरा तनमन धन से लग जाइए। सिलेबस ट्रेड का नहीं डिवाइड किया, क्यों नहीं किया? क्योंकि ट्रेड में ये क्वेश्चन फुल सिलेबस से पूछेगा, एनसीवीटी के होल सिलेबस से, तो होल एंड सोल जो है वहां से क्वेश्चन आएगा। हम बताएंगे आपको कि कौन कौन सा चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण है और किसको विशेष ध्यान देना है। हम अगली वीडियो में विस्तार से इसके बारे में बताएंगे कि आप अगर सिलेक्शन चाहते हैं तो कैसे सफल होंगे। देख लीजिए, कार्य अनुभव प्रमाण पत्र ये सब भी बनाना लाजमी है किनको, जो हमारे संविदा वाले साथी हैं। संविदा वाले साथी को भी कार्य अनुभव का प्रमाण पत्र के लिए दे दिया गया है स्ट्रक्चर, उसके हिसाब से बनाना है। और सभी साथियों, आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले आप जाति प्रमाण पत्र अपना तैयार कर लीजिए। अस्थायी जो आपका रेसिडेंस सर्टिफिकेट है, आवास प्रमाण पत्र, वो बनवा लीजिए। नॉन क्रीमीलेयर वाला है वो बनवा लीजिए, ठीक है कि नहीं। आप निश्चित रूप से जो है नॉन क्रीमीलेयर का बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ ईबीसी ओबीसी का डोमिसाइल बनवा लीजिए। जितनी भी लड़कियां हैं, गर्ल्स कैंडिडेट हैं, मैरिड हो या अनमैरिड, वो अपने पिता के पते से ही अपना जाति, आवासीय आय प्रमाण पत्र ये सब बनवाएंगे, एनसीएल बनवाएंगे, ठीक है। और तभी जाकर को उनको आरक्षण का रोस्टर पालन होगा, यानी आरक्षण का फायदा मिलेगा। अदर प्रदेश के बच्चे भी इसको भर सकते हैं, लेकिन वो अनरिजर्व कैटेगरी में आएंगे। जो बिहार के अस्थायी निवासी हैं उन्हें यहाँ के आरक्षण का रोस्टर का कोई फायदा साथियों दिया जाएगा, आरक्षण का बेनिफिट उनको मिलेगा। दोस्तों जरा गौर कीजिए, अब एक मैं दिखा देता हूं आपको अनुभव प्रमाण पत्र के बारे में तो हम चर्चा कर ही लिए हैं। अब हम बात करते हैं परीक्षा शुल्क के बारे में। तो साथियों, यूआर कैंडिडेट के लिए, अदर स्टेट के छात्रों के लिए या बिहार के ही अनरिजर्व कैटेगरी के छात्रों के लिए छह सौ रुपये एग्जाम का फॉर्म का फीस लगेगा। जो एस सी एस टी के छात्र हैं उनको निश्चित रूप से कितना लगेगा, एक सौ पचास रुपये फॉर्म का प्राइस लगेगा। अनरिजर्व कैटेगरी की महिला जो हैं, यूआर महिला, यूआर महिला जो बिहार की रहने वाली हैं उनको भी साथियों मात्र 150 लगेगा। और ओबीसी महिला को भी सिर्फ और सिर्फ, ईबीसी महिला को भी सिर्फ और सिर्फ कितना लगेगा, 150 लगेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और ओबीसी पुरुष को भी कितना लगेगा, ओबीसी पुरुष को, ईबीसी पुरुष को, ईडब्ल्यूएस को, सभी को जो है मात्र छह सौ रुपए का फीस देना होगा। राज्य के बाहर के जो भी उम्मीदवार हैं, अदर प्रदेश के जो उम्मीदवार हैं, दूसरे राज्यों के जो छात्र हैं, उनको भी साथियों छह सौ रुपए एग्जाम का फीस लगेगा। तो ये सारी बातें क्लियर हो गई, ठीक है कि नहीं। अब जरा सा आप स्ट्रक्चर देख लीजिए सर्टिफिकेट का, जो अनुभव प्रमाण पत्र आप बनवाएंगे, ऑनलाइन प्रमाण पत्र भरते समय, ऑनलाइन एप्लीकेशन करते समय बहुत सारी जानकारी आपको भरनी है, अनुभव का भरना है, सब आपको अपलोड करना है, ठीक है कि नहीं। तो इसीलिए सर्टिफिकेट लगाने बनाने के लिए आज से लग जाइए, एकदम समय मत गंवाइए, ठीक है। और लास्ट में सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन होकर के फॉर्म भरिए, अब पढ़ने के लिए लग जाइए। यानी तीन महीने का आपको मैक्सिमम समय हमको लगता है मिलेगा, तीन से चार महीने का समय आपको मिलेगा जिसमें एग्जाम हो जाएगी। अनुभव प्रमाण पत्र का राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, जितने भी गवर्नमेंट ITI में हमारे इंस्ट्रक्टर काम कर रहे हैं संविदा पर, उनका ये फॉर्मेट है और इस स्ट्रक्चर पर वो काम करेंगे साथियों, ठीक है कि नहीं। चलिए, तो मुझे पूरा विश्वास है कि पूरी जानकारी आपको मिल चुकी होंगी, ठीक है। और ये जो हमारी वैकेंसी है वो आ गई है जिसका हमें इंतजार था, ठीक है। ये सारी बातें आप समझ गए, तो मुझे लगता है कि अब कहीं कोई आपको कंफ्यूजन रहा होगा तो साथियों स्वाभाविक रूप से आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे। और मैं आपको एक जानकारी दे दूं, ITI INSTRUCTOR के लिए हमारी बैच उपलब्ध हो चुकी है निश्चित रूप से, क्योंकि जब वैकेंसी आई है तो आप पढ़ाई के लिए, आपकी मदद के लिए हम आपके साथ हमेशा तैयार हैं, तत्पर हैं, लगे हुए हैं। याद रखिएगा, तेईस मई, ट्वेंटी थर्ड मई से शाम सात से आठ पीएम के बीच में हमारी ITI INSTRUCTOR के लिए समर्पित नई बैच आ गई है और ब्रह्मास्त्र टेस्ट के माध्यम से आप हजारों क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके भी सिलेक्शन पा सकते हैं। और टेस्ट सीरीज भी हम एवरी सैटरडे को आपके लिए लेकर आ रहे हैं, जो कि अगले सप्ताह से चालू हो जाएगी। यानी नेक्स्ट वीक से हम ITI INSTRUCTOR का फुल लेंथ टेस्ट भी हम आपके लिए स्टार्ट करने वाले हैं साथियों। तो आप सब लोग हमसे जुड़िए ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से और अपनी सफलता को एक नया रूप दीजिए, इस इंतजार को अवसर में बदल दीजिए और सफल होकर अपने जीवन में मुस्कान लाइए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा और उस कमेंट के आधार पर हम पूरी डिटेल जानकारी देंगे, कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना है, कहां से कितने क्वेश्चन की संभावनाएं हैं, सारी बातें हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद एंड उज्जवल भविष्य की हार्दिक शुभकामनाएं।